नमस्कार दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं कैंगाल वर्षिस पिटबूल के बारे में कौन है सबसे खतरनाक डेंजरस डोग ब्रीड जहां पिटबूल की बाइट फॉर्स है 300 PSI वहीं कैंगाल सैफ़र्ड डोग की बाइट फॉर्स है 743 PSI तो दोस्तो बाइट फॉर्स के मामले में तो कैंगाल सैफ़र्ड जीत चुका है वहीं कैंगाल सैफ़र्ड की हाइट 35 इंच और वेट 80 kg तक हो जाता है कैंगाल सैफ़र्ड डोग टर्की से बिलोग करता है वहीं तर्की ने इसकी इंपोर्ट पर बैन भी लगाया हुआ है वहीं कैंगाल सैफ़र्ड डोग भेड बकरियों को घेडियों आइना भालू जैसे जंगली जानवरों से बचाता है वहीं इसके विपरीत अमेरिकन पिटबुल डोग आता है विटबुल वर्ड की सबसे डेंजरस डोग ब्रीड है हाइट 20 इंच, वेट 35 किलोगराम और इसकी कंट्री अमेरिका से बिलोग करता है विटबुल डोग सीधा गले पर अटेक करता है विटबुल डोग अपने आसपास किसी कुट्टे को या किसी जंगली जानवर को पसंद नहीं करता और सीधा उस पर अटेक कर देता है विटबुल डोग ने 2009 से 2018 तक 3500 से जादा लोगों का यूएस से कैनाडा में हत्या कर चुका है इसलिए इस डोग को सबसे खतरनाक डोग ब्रीड में माना जाता है और यह 24 डेसों में बैन भी हो चुका है